बुलंदशहर थाना छतारी इलाके में बाजार जा रही नाबालिग लड़की को कार सवार गुंडों ने उठाकर जंगल में ले जाकर दिया गैंगरेप की घटना को अंजाम। पुलिस ने मामला दर्ज कर एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और अन्य तीन आरोपी फरार है। मामला दो समुदायों से जुड़ा होने से पुलिस के हाथ पैर फैल चुके हैं। थाना छतारी क्षेत्र निवासी एक नाबालिग किशोरी से दुष्कर्म की घटना के संबंध में वादिया की तहरीर के आधार पर थाना छतारी पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत कर लिया है। पुलिस द्वारा तत्काल कार्रवाई करते हुए अकरम नामक युवक को गिरफ्तार कर लिया है। अन्य आरोपियों की तलाश जारी है। पुलिस की तरफ से अग्रिम विवेचनात्मक कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है। जनपद बुलंदशहर के कस्बा छतारी इलाके का मामला है।
थाना छतारी क्षेत्र में कल शाम देर एक तहरीरी सूचना प्राप्त हुई एक पीड़िता की तरफ से और एक लड़के को नामित करते हुए गैंगरेप का आरोप लगाया गया। इस प्रकरण में सूचना प्राप्त होते ही अभियोग दर्ज कर लिया गया तथा नामित अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया गया है। जो पूछताछ अब तक की गई है, जानकारी मिली है, उसके आधार पर ये बात निकल के आई है कि लड़की की माँ लड़की की माँ लोन दिलाने का काम करती है और दीपावली से एक दो दिन पहले उसने अभियुक्त के पिता को तीस हज़ार रुपये लोन दिलाए थे। लोन देने के पश्चात वो दो हज़ार रुपये कमीशन मांग रही थी। इस बात को लेकर दोनों के बीच में कई बार विवाद भी हुआ था और लोन लेने वाला अभियुक्त का पिता कमीशन नहीं दे रहा था।
बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट।